कि चुनोती चाहे कितनी ही बड़ी क्यों न हो, जब सबका प्रयास होता है, तो नया रास्ता भी निकलता है। मुझे विश्वास है, टीबी जैसी बिमारी के खिलाब हमारे वैश्विक संकल्प को काशी एक नई उर्जा देगी। मैं One World TV समीट में देश विदेश से काशी आये, सभी अतित्यों का भी रजय से स्वागत करता हूँ, उनका अभिनंदन करता हूँ। साथियों, एक देश के तौर पर भारत की विचारधारा का प्रतिवीम, वसुधैव कुटुमकम, यानि Whole World is One Family की भावना में जलगता है। ये प्राचीन विचार आज आधुनिक विश्व को इंटीग्रेटेड वीजन दे रहा है, इंटीग्रेटेड सॉलूशन्स दे रहा है। इसलिए ही प्रेशिडेंट के तौर पर भारत ने जी ट्वेंटी समीत की भी थीम रखी है, One World, One Family, One Future। ये थीम एक परिवार के रूप में पूरे विश्व के साजा भविश्व का संकल्प है। अभी कुछ समय पहले ही भारत ने One Earth, One Health के वीजन को भी आगे बढ़ाने की पहल की है। और अब One World TV समीट के जरिये भारत ग्लोबल गुर के एक और संकल्प को पूरा कर रहा है। साथियों, 2014 के बाद से भारत ने जिस नई सोच और एप्रोच के साथ टीबी के खिलाब काम करना शुरू किया, वो वाकई अभुद्पुर्व है। भारत के ये प्रयास आज पूरे विश्व को इसलिए भी जानने चाहिए। क्योंकि ये टीबी के खिलाब वैश्वीक लड़ाई का एक नया मोडल है। बीते नव वर्षों में भारत ने टीबी के खिलाब इस लड़ाई में अनेक मोर्चों पर एक साथ काम किया है। जैसे पीपल्स पार्टिसिपेशन, जनभागे दारी, एन्हेंसिंग नूट्रेशन, ओषन के लिए विशेश अभियाँ, टीट्मेंट इनोवेशन, इलाज के लिए नही रणनिती, टैक इंटिग्रेशन, तक्निक का भरपूर इस्तमाल, और वैलनेस और प्रिवेंशन, अच्छी हिल्थ को बढ़ावा देने वाले, फीट इंडिया, खेलो इंडिया, योग, जैसे अभियान, साथियों, टीबी के खिलाब लड़ाई में, भारत ने जो बहुत बड़ा काम किया है, वो है, पीपल्स पार्टिसिपेशन, जन्भागिदारी, भारत ने कैसे एक यूडिक अभियान चलाया, ये जानना, विदेश सी आये हमारे अतित्यों के लिए, बहुत दिल्चस्प हो होगा, फ्रेंड्स हमने टीबी मुक्त भारत के अभियान से जुड़ने के लिए, देश के लोगों से नीच शह मित्र बनाने का आवाहन किया था, भारत में टीबी के लिए, उस्थानिय भासा में, शह सब्द परचली था है, इस अभियान के बाद, करीब करीब दस लाख ट टीबी मरीजों को, देश के सामान्य नागरिकों ने एड़ अड़ किया है, गोद लिया है, आपको जानकर हरानी होगी, हमारे देश में, दस बारा साल के बच्चे भी, निक्षय मित्र बनकर, टीबी के खिलाब लड़ाई को आगे बढ़ा रहे हैं, ऐसे कितने ही बच्चे हैं, जिनों ने अपना पीगी बैंक तोड़ कर, टीबी मरीजों को एड़ अड़ किया है, टीबी के मरीजों के लिए, इन निक्षय मित्रों का आर्थिक सहयोग, एक हजार करोड रुपे से उपर पहुँच गया है, टीबी के खिलाब, दुनिया में, इतना बड़ा कम्यूनिटी इनिशिटिव चलना, अपने आप में बहुत प्रेरख है, मुझे खुशी है, कि विदेशों में रहने वाले प्रवासी भारतिय भी, बड़ी संख्या में, इस प्रयास का हिस्सा बने हैं, और मैं आपका भी आभारी हूँ, आपने अभियाज वारामसी के पास लोगों के लिए गोशना कर दी, साथियों, नीक्षे मित्र इस अभियान ने एक बड़े चैलेंज से निपटने में, टीवी के मरीजों की बहुत मदद की है, यह चैलेंज है, टीवी के मरीजों का पोशन, यह साथ मिलकर इस्तेमाल करना है, आज टीवी के इलाज के लिए, असी प्रतीशत दवाएं भारत में बनती हैं, भारत की फार्मा कम्पनियों का यह सामर्थ, टीवी के खिलाब वैश्विक अभ्यान की बहुत बड़ी ताकत है, मैं चाहूंगा, भारत के ऐसे सभी अभ्यानों का, सभी इनोवेशन्स का, आधुनिक टेक्नोलोजी का, इन सारे प्रयासों का लाप, जादा से जादा देशों को मिले, क्योंकि हम ग्लोबल गूड के लिए कमिटेड हैं, इस समीट में सामिल हम सभी देश, इसके लिए एक मेकानिजम डवलप कर सकते हैं, मुझे विश्वास हैं, हमारा ये संकल्प जरूर सिद्ध होगा, यस, वी कैन एंड टीवी, टीवी हारेगा, भारत जीतेगा, और जैसा आपने कहा, टीवी हारेगा, दुनिया जीतेगी, साथियों, आपसे बात करते हुए मुझे, एक बरस्रों पुराना वाक्या भी आदा रहा है, मैं आप सभी के साथ, इसे शेयर करना चाहता हूँ, आप सब जानते हैं, कि राश्पिता माक्मा गांदी ने, लेपरसी को समाप्त करने के लिए बहुत काम किया था, और जब वो साब्रमत्री आस्रम में रहते थे, एक मार उन्हें, एमदाबाद के एक लेपरसी हॉस्पिटल का, उद्घाटन करने के लिए बुलाया रहा, गांदी जी ने तब लोगों से कहा, कि मैं उद्घाटन के लिए नहीं आऊंगा, गांदी जी के अपनी विशेस्ता थी, बोले मैं उद्घाटन के लिए नहीं आऊंगा, बोले मुझे तो खुशी तब होगी, जब आप उस लेपरसी हॉस्पिटल को ताला लगाने के लिए मुझे बुलाएंगे, तब मुझे आनद होगा, यानि वो लेपरसी को समात्त करके, उस अस्पताल को ही बंद करना चाहते थे, गांदी जी के निधन के बाद भी, वो अस्पताल दसोगों तक ऐसे ही चलता रहा, साल 2001 में, जब गुजरात के लोगों ने मुझे सेवा का अवसर दिया, तो मेरे मन में था कि गांदी जी का एक काम रह गया है ताला लगाने का, चलिए मैं कुछ कोर्सिज करूँ, तो लेप्रसी के खिलाब अभियान को नई गती दी गई, और नतीजा क्या हुआ, गुजरात में लेप्रसी का रेट, 23 परसं से घट करके, 1 परसं से भी कम हो गया, साल 2007 में मेरे मुख्यमेंतरी रहते, वो लेप्रसी हॉस्पिटल को ताला लगा, हॉस्पिटल बंद हुआ, गांदी जी का सपना पूरा किया, इसमें बहुत से सामाजिक संगटनों ने, जन्भागे दारे में बड़ी भूमिकारे भाई, और इसलिए ही, मैं टीबी के खिलाब, भारत की सफलता को लेकर, बहुत आस्वस्त हूँ, आज का नया भारत, अपने लक्षों को प्राप्त करने के लिए जाना जाता है, भारत ने, ओपन डेफिकेशन फ्री होने का संक्रप लिया, और उसे प्राप्त करके दिखाया, भारत ने सोलर पावर जनरेशन केप्रिसिटी का लक्ष भी, समय से पहले हासिल करके दिखा दिया, भारत ने पैट्रूल में ताएप परसेंट की इथेनोल ब्लेंडिंग का लज़ भी, ताएप समय से पहले प्राप्त करके दिखाया, जन भागीदारी की अताकत, पुरी दुनिया का विस्वाद बढ़ा रही है, टीबी के खिलाब भी, भारत की लड़ाई, जिस सफलता से आगे बढ़ रही है, उसके पीछे भी, जन भागीदारी की ही ताकत है, हाँ, मेरा आप से एक आगरभी है, टीबी के मरीजों में अक्सर, जागरुकता की कमी दिखती है, कुछ ने कुछ पुरानी सामाजी सोच के कारण, उनमें ये बिमारी छिपाने की कोशिद दिखती है, इसलिए हमें, इन मरीजों को जादा से जादा जागरुक करने पर भी, उतना ही ध्यान देना होगा, साथियों, बीते वर्षों में, काशिय में, स्वास्त सेवाँ के तेजी से विस्तार से भी, टी-बी समय बिभिन बिमारियों के मरीजों को बहुत मदद मिली है, आज यहां, नेशनल सेंटर, पर डिजिस कंट्रोल की वरानसी ब्राँच का भी सलान्यास हुआ है, पब्लिक हेट सर्विलांस उनीट का काम भी शुरू हुआ है, आज बी एच्चु में चाइड केर इंस्टिटूट हो, ब्लड बैंक का मोडनाईजेशन हो, आदुनिक ट्राउमा सेंटर का निर्मान हो, सूपर स्पेशलिटी ब्लॉक हो, बनारस के लोगों के बहुत काम आ रहा है, पंडित मदन महुन मालेविया कैंसर सेंटर में अब तक, सत्तर हजार से अधिक मरीजों का इलाज किया गया है, इन लोगों को इलाज के लिए, लखनव दिल्ली या मुंबे जाने की जरूरत नहीं पड़ी है, इसी तरह बनारस में कभीर चौरा हस्पिटल हो, जिला चिकिस्ताले हो, डायलिसी सीटी स्केंज जैसी अनिक सुविधाओं को बढ़ाया गया है, काशिक्षेत्र के गाउं में भी आधुनिक स्वास्त सुविधाओं विक्सित की जा रही है, स्वास्त के अंदरों पर ऑक्सिजन प्लांट लगाये जा रहे हैं, ऑक्सिजन युक्त बेड उप्लब्त कराए गये हैं, जिले में हेल्थ और वैलनेस सेंटर्स को भी अनेग सुविधाओं से युक्त किया गया है, अविश्मान भारत युजना के तहट बनारस के डेड़ लाग से अधिक लोगों ने अस्पताल में भरती होकर अपना मुप्त इलाज कराया है, करीब करीब सब्तर जगवों पर जन अउश्रती केंद्रों से मरीज्जों को सस्ती दवाईयां भी मिल रही हैं, इन सभी प्रयासों का लाग पुर्वांचल के लोगों को बिहार से आने वाले लोगों को भी मिल रहा है, साथियों भारत अपना अनुभव, अपनी विशेशग्यता, अपनी इच्छाशक्ति के साथ तीबी मुक्ति के अभियान में जुटा हुआ है, भारत, हर देश के साथ कंदे से कंधा मिला करके काम करने के लिए भी निरंतर तत्पर है, तीबी के खिलाब हमारा भियान सब के प्रयास से ही सफल होगा, मुझे विश्वास है, हमारे आज के प्रयास, हमारे सुरक्षित भविश की बुनियाद मद्बूत करेंगे, हम अपनी आने वाली पीडियों को, एक बहतर दुनिया दे पाएंगे, मैं आपका भी बहुत आभारी हूँ, आपने भारत की इतनी बड़ी सराहना की, मुझे निमंतरन दिया, मैं आपको रदे से आभार व्यक्तर करता हूँ, इसी एक शुप शुरुवात और वर्ल्टीबी डे के दिल, मेरी आप सब को इसकी सभलता और एक द्रड़ संक्र्प के साथ, आगे बढ़ने के लिए, अनेक अनेक शुप कामणाय देता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद,